हरे कृष्णा, राधे राधे भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhagti Gyan Ganga में।
इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ जाती, शायद मुझे नहीं लगता कि हमें कैमरे की ज़रूरत पड़ेगी गिम्बल वाली बात करनी पड़ेगी।
भक्तों, आप सभी को कार्तिक महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भक्तों, कार्तिक का महीना भगवान श्री हरि विष्णु को सबसे ज्यादा प्रिय महीना होता है। इस महीने को दामोदर मास भी कहा जाता है। इस महीने में भगवान श्री हरि विष्णु जल में वास करते हैं, इसलिए कार्तिक का स्नान बहुत ज्यादा महत्व बताया गया है।
ईंटें ले ली हैं, ठीक है, चार ईंटें ली हैं और इस तरह से हमने ये कुट्टी ली है, ठीक है।
कार्तिक स्नान जो भक्तजन करते हैं वह पीपल पथवारी भी साथ में सींचते हैं।
आप साफ सुफ कर लीजिएगा ताकि आप अच्छे से उगा सकें। तो इस तरह से मैंने इसमें खाद गोबर मिलाया और जहाँ पर आपने पथवारी बनानी है, देखिए खुले आकाश के नीचे बनाया जाता
तो भक्तों, आज की इस वीडियो में मैं वही बताऊंगी कि आप घर पर किस प्रकार से पीपल पथवारी की स्थापना कर सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले जो हमने जो है यहाँ पर साफ जगह कर ली है और जहाँ पर आप ये पूजन करेंगे वहाँ पर साफ सुथरा कर ले।
है, यहाँ यहाँ पर बनाएंगे। तो देखिए आप चाहे तो चौक ले सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से टाइल ले लीजिएगा।
और जो पीपल पथवारी है आप खुले स्थान पर लगाएं, आप बालकनी में लगा सकते हैं, आंगन में लगा सकते हैं और आप छत पर लगा सकते हैं।
ये मैंने टाइल ले ली है। टाइल के ऊपर आपने क्या करना है, इस तरह से
तो मैं ये जो पूजन कर रही हूँ छत पर कर रही हूँ, क्योंकि देखिए कहीं कहीं जिसका जो घर होते हैं किसी के यहाँ पर स्पेस नहीं होता है तो खुले स्थान पर छत पर भी कर सकते हैं। और देखिए मंदिर में भी पथवारी, पीपल पथवारी लगाई जाती हैं। यदि आप पूरे जैसे पथवारी माता की पूजा करने मंदिर नहीं जा सकते हैं तो आप घर पर इसी प्रकार से कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर टाइल लगाई है, आप यहाँ पर गेरू से लीप सकते हैं, गाय के गोबर से लीप सकते हैं, लाल मिट्टी से लीप सकते हैं। और मैंने यहाँ पर जो है ईंटें ली हैं, मेरे पास पुरानी ईंटें थी तो, तो मैंने इसे पानी से पहले ही धुल करके रख लिया था।
इस तरह से हमारा ये पथवारी की तरह बन जाता है। ये देखिए हमने ये गाय का गोबर मिलाया है, ये देखिए, ठीक है।
आप चाहें तो इस पे पेंट भी कर सकते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पर जो मिट्टी ली है
तो ये हम इसमें अच्छे से मिला लिए हैं।
गाय का गोबर इसमें राख खाद
इसमें थोड़ा सा बालू, थोड़ा सा रेत, मिट्टी को छान लिया था। इसमें थोड़ी सी मैंने गाय की जो है खाद डाली है, गाय के गोबर की खाद, और थोड़ा सा राख डाल दी है इसमें, ताकि जो हम हम पथवारी बोएंगे रोपेंगे वो अच्छे से उगेंगी।
और जो माता
तो इस तरह से हम यहाँ पर उगा लेंगे, तो स्थापना करेंगे। तो देखिए भक्तों, आप पथवारी माता का पूरे एक महीने उनका पूजन कर सकते हैं, क्योंकि पथवारी माता मंदिर आदि में होती हैं तो आप मंदिर नहीं जा सकते हैं, तो घर पर आप कैसे पथवारी बना सकते हैं। तो देखिए हमें शरद पूर्णिमा से पहले दिन शाम को आप ये स्थापना कर सकते हैं, फिर शरद पूर्णिमा की सुबह सुबह भी कर सकते हैं।
ये पूरे हो जाते हैं।
या आप कार्तिक स्नान कर रहे हैं तो आप कार्तिक स्नान करने के बाद भी आप इस जो है पथवारी की स्थापना कर सकते हैं।
देखिए मैंने यहाँ पर पांच धान लिए हैं, ये साबुत मूंग लिया है और ये मैंने नई बाजरा ले ली है, ठीक है, थोड़े से लिए हैं।
ऐसा संशय ना लाए मन में कि हम शरद पूर्णिमा के दिन स्थापना नहीं कर पाए हैं। आप कार्तिक जब लग जाए तब भी आप स्थापना कर सकते हैं।
और ये मैंने चना लिया साबुत वाला और ये लिया है मकई और यहाँ पर मैंने ये जौ ले ली है।
उसमें मैंने यहाँ पर मकई का दाना, हरी मूंग, जौ, साबुत चना, बाजरा, ये मैंने पंच धान लिया है।
तो आप इस तरह से जौ ले सकते हैं, जौ ली है। इन सभी को हम मिला करके इसके अंदर बोएंगे।
आप यहाँ पर सप्त धान ले सकते हैं, जैसा आप नवरत्न भी ले सकते हैं, जैसा आपको सुविधा हो आप वैसा उगा सकते हैं।
सप्तधान भी बो सकते हैं। आपसे मैंने पूछा था हमने कैमरा दिखाने के लिए।
तो जो भी आप लेंगे तो देखिए घुना हुआ नहीं होना चाहिए, साफ सुथरा दाना आपका होना चाहिए। और हम इन्हें अच्छी प्रकार से मिला लेंगे। आप यहाँ पर गेहूं भी ले सकते हैं, तो हम यहाँ पर रख लेंगे। तो देखिए शरद पूर्णिमा के दिन से कार्तिक स्नान प्रारंभ हो जाता है।
दे दूँ
तो जहाँ भी आपने तुलसी मैया देखी है, रखी है, उनके पास में ही आप रख सकते हैं।
तो देखिए इन सभी को हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैं अच्छी तरीके से बता रही हूँ, आप इस तरह से कर सकते हैं।
ये देखिए पास ये हमने सबको डाल भिगो डाल दिया है इसके अंदर और हमें इसे इसके अंदर रोपना है।
तो देखिए तुलसी मैया को आप पहले ही, जैसे आपने पहले चुनरी उड़ाई हो वो पुरानी हटा दें, कलावा बांध के रखा हो वो भी उतार दें और नए सिरे से पूजन करना है।
तो हम इसके अंदर रोप देते
तो तुलसी मैया का पूजन कैसे किया जाता है कार्तिक के पूरे महीने में, इसका फुल वीडियो मेरे चैनल पर आ चुका है, आप वहां जा करके देख सकते हैं और संपूर्ण जानकारी उस वीडियो में दी गई है।
ठीक है, और इसके बाद इसको खरबड़ कर देंगे।
बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है, आप वहां जाकर के देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
हई हो जाएगा।
तो देखिए हमने जो पथवारी में बीज रोपे हैं इसे हम मट्टी से हल्का फुल्का ढक देंगे और जो मैंने ईंट का टुकड़ा लिया है इसे हम पथवारी माता बनाएंगे।
डाल दिया हरी पत्ता। तो ये जो है हमारी पथवारी माता होंगी। तो हम पथवारी माता के रूप में हम यहाँ पर जो है विराजमान कर देंगे, ठीक है।
तो देखिए पथवारी माता को ना जैसे हम नवरात्र में जो कुंडा रखा होता है आप उसमें भी रोप सकते हैं, ईंटों से भी रोप सकते हैं।
तो इस तरह से आप बिछा दीजिएगा, ठीक। यहाँ पर हम स्वास्तिक बना देंगे।
इस तरह से आप कर लीजिएगा, अच्छी प्रकार से डेकोरेट कर लीजिएगा। तो देखिए पथवारी माता को डेली सींचा जाता है तो मिट्टी थोड़ी सी कम रह जाती है, तो आप उसे भर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर जो है सब अष्टगंध जो चंदन है उससे मैं यहाँ पर स्वास्तिक बना रही हूँ। आप सफ़ेद खड़िया मिट्टी से भी स्वास्तिक बना सकते हैं, ओम बना सकते हैं, जो हिंदू धर्म के शुभ चिन्ह होते हैं आप जरूर से बनाएं। तो देखिए पथवारी माता की डेली सुबह सुबह यहाँ पर पूजन होता है कि कार्तिक मास का जो महात्म होता है यहीं पर बैठ करके सुना जाता है, कहानियाँ यहीं पर बैठ करके सुनी जाती है सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान आदि करने के बाद में। और यहीं पर आप चाहें तो शालिग्राम भगवान को तुलसी जी के अंदर भी स्थापित कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर सजा लिया है और आप चाहे तो यहाँ पर पीपल देवता को भी लगा सकते हैं, पीपल का पेड़ भी लगा सकते हैं पूरे एक महीने में। तो इसी तरह से हमें पीपल पथवारी जो है स्थापना कर लेनी है। तो देखिए लेकिन अगर आप एक महीने के लिए पीपल का वृक्ष लगाते हैं फिर उसका विसर्जन नहीं करना होता, आप किसी खुले स्थान में पार्क आदि में लगा सकते हैं। तो जो है हमने पीपल पथवारी की जो स्थापना करी है, पथवारी माता की स्थापना करी है, आप इस तरह से स्थापना कर लीजिएगा और सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके यहीं पर पूजन कीजिएगा। स्नान आदि कार्य कर निवृत्त होने के बाद में सूर्य देव को अर्घ्य जरूर से दीजिएगा और यहीं पर बैठकर विनायक जी की कथा जरूर से सुनिएगा। तो इसी तरह से हमें जो है पीपल पथवारी की स्थापना करनी होती है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में राधे राधे, जय माता रानी।